रसोई में तवा कभी धन की कमी नहीं होने देगा। दोस्तों, अगर तवे का रसोई घर में सही तरीके से प्रयोग ना हो तो उससे घर में कंगाली या बीमारी का खतरा बना रहता है। खास तौर से घर का किचन संभालने वाली महिलाओं को तवे से जुड़े टिप्स तो जरूर मालूम होने चाहिए। वास्तु के अनुसार तवा राहु का प्रतीक माना गया है। राहु अगर खराब हो तो घर का सर्वनाश होने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए घर में रखा तवा आपकी किस्मत चमका भी सकता है और बिगाड़ भी सकता है। Vastu Shastra में तवे से जुड़े कुछ वास्तु नियम भी बताए गए हैं, जिनका हमें पालन भी करना चाहिए। चलिए जानते हैं उन नियमों के बारे में। एक, तवा या कढ़ाई को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। उल्टा तवा रखने से घोर संकट और आर्थिक दिक्कत आती है। तवा और कढ़ाई जहां खाना बनता है उसके दाएं तरफ रखना चाहिए। तवे को कभी भी गैस के ऊपर रखकर नहीं छोड़ना चाहिए। चूल्हे पर काम खत्म होने के बाद में तवा भी हटा दें। गर्म तवे पर कभी भी पानी ना डालें, क्योंकि इससे निकलने वाली आवाज आपके जीवन में मुश्किलों का कारण बन सकती है। तवा हमेशा साफ और चमका कर रखें, क्योंकि यह आपकी किस्मत का प्रतिबिंब होता है। तवा जितना चमकेगा किस्मत भी उतनी निखरेगी। तवे या कढ़ाई को कभी भी तीखी या नुकीली चीजों से ना खुरचे। तवे या कढ़ाई को कभी भी झूठा ना करें, ना ही उसे पर झूठी चीज रखें। दो, यदि रसोई घर में तवा रोटी बनाने के बाद ऐसे ही छोड़ दिया जाता है तो इससे घर के मुखिया या पति की सेहत खराब होती है। इसीलिए याद रखें, जब भी तवा या कढ़ाई आप प्रयोग करें उसे अच्छे से धोकर सुखा कर रखें। तीन, यदि घर में पति या बच्चे नशे की लत के शिकार हैं तो इसका मतलब यह है कि घर में बर्तनों को रखने का तरीका सही नहीं है। राहु के बुरे प्रकोप के कारण ऐसा होता है। रात में कभी भी तवा बेसिन में ना रहने दें, उसे धुल कर ही रखें। रात में तवा और कढ़ाई कभी गंदा ना छोड़े। सुबह जब भी पहली बार तवे को गैस पर रखें उसे पर नमक डाल दे। गरम तवे पर नमक डालने से वास्तु दोष दूर होता है। नमक सादा होना चाहिए, उसमें मिर्ची हल्दी ना हो। चार, तवे पर सबसे पहले जो भी रोटी बनाएं उसे गाय या कुत्ते को दें। यह नियम बना ले, पहले रोटी जानवर के लिए ही होनी चाहिए। इससे घर में विपत्ति नहीं आती, साथ ही घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है। घर में सुख समृद्धि का वास होता है। घर में जब तवे का उपयोग ना हो तब उसे ऐसे रखें कि वह सबकी नजर में ना आए। तवे पर बाहरी लोगों की नजर बिल्कुल भी नहीं पड़नी चाहिए। तवे को साफ करके अंदर की ओर रखें।
पाँच, जब रात को खाना बना लें तो तवे को धोकर रखें। जब सुबह खाना बनाने जाएं तो तवे को गर्म करने के बाद रोज इस्तेमाल होने वाले नमक को तवे पर डालें, परंतु इस बात का ध्यान रखें कि नमक में कोई भी अन्य पदार्थ ना मिला हो, जैसे कि हल्दी या मिर्च बिल्कुल भी ना मिला हो। अब इसके बाद सबसे पहले दो या तीन इंच की रोटी बनाएं। अब इस रोटी को ऐसी जगह रख दें जहां से कोई जानवर उसे खा सके। ऐसा करने से घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। छह, सुबह जब सबसे पहले गैस पर तवा रखें तो उसे पर नमक जरूर डालें। गर्म तवे पर नमक डालने से वास्तु दोष खत्म होते हैं और घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। नमक जलाने से आपके घर में कभी भी अन्न और धन की कमी नहीं रहती। सात, ज्योतिष में तवे का संबंध राहु से माना जाता है, इसीलिए इसकी साफ सफाई का विशेष तौर पर ध्यान रखना जरूरी होता है। हमेशा तवे को साबुन के साथ पानी से धोकर ही रखना चाहिए। वही इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि तवा ऐसे स्थान पर रखा होना चाहिए कि जहां से तवे को कोई भी बाहरी व्यक्ति ना देख पाए। आठ, तवे को सदैव ही लेटा कर रखना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि तवे को खड़ा करके रखने से घर में लड़ाई होती है। इसके अलावा इस बात का भी ध्यान रखें कि तवे को कभी भी गैस पर खाली नहीं छोड़ना चाहिए। कुछ लोगों की आदत होती है कि रोटी सेकने के बाद खाली तवा गैस या स्टोव पर यूं ही छोड़ देते हैं। ऐसा यदि आप भी करते हैं तो इस आदत को अभी छोड़ दें। नौ, यदि आपका तवा रोटी बनाते हुए जल जाए तो इसका इस्तेमाल न करें। ऐसा करने से आपको धन हानि का सामना करना पड़ सकता है। जला हुआ तवा अच्छी किस्मत को भी खराब कर सकता है और सुखी दाम्पत्य जीवन में परेशानी ला सकता है। कभी भी आपको टेढ़े मेढ़े या जंग लगे हुए तवे का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यदि घर में ऐसा तवा है तो इसे तुरंत बदलें। टूटा हुआ तवा घर के लोगों की किस्मत को भी खराब कर सकता है और जीवन में दुर्भाग्य का कारण होता है। कभी भी सुबह के समय इस्तेमाल किए हुए तवे को कपड़े से पोंछकर उसमें रात में रोटी नहीं बननी चाहिए। ऐसा करना भी माता अन्नपूर्णा का अपमान है और इससे घर में बीमारी आ सकती है। दस, Vastu Shastra के अनुसार किचन में भूल कर भी बर्तन को उल्टा नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से आपके घर में भयंकर वास्तु दोष लग सकता है, जिसका नकारात्मक प्रभाव घर के प्रत्येक सदस्य पर देखने को मिल सकता है। ग्यारह, स्टोर रूम ना बनाए रसोई घर को। कुछ लोगों की आदत होती है कि वह जो सामान इस्तेमाल नहीं करते हैं उसे किचन में रख देते हैं। Vastu Shastra में इसे सही नहीं माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि रसोई घर में कबाड़ सामान बिल्कुल नहीं रखना चाहिए, इससे मां अन्नपूर्णा नाराज होती हैं।
बारह, वास्तु के अनुसार यदि आपके घर में तांबे, स्टील, कांसे और पीतल के बर्तन है तो उन्हें हमेशा घर की पश्चिम दिशा में रखना उत्तम होता है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें।